श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं गुरुजी द्वारा बताए गए मासिक शिवरात्रि को किए जाने वाले छह विशेष उपाय। इस उपाय को कर कर आप इस दिन यानी मासिक शिवरात्रि के दिन अगर इस उपाय को करते हैं तो आपको विशेष लाभ प्राप्त होता है। सबसे पहला जो उपाय हम जानने वाले हैं वो है रोग मुक्ति के लिए सबसे आसान उपाय। उसके बाद दूसरा उपाय होगा मनोकामना पूर्ति का। तीसरा उपाय हम जानेंगे शीघ्र विवाह वाला उपाय। चौथा उपाय, कोई भी अगर कार्य आपका अटका हुआ है उसे पूर्ण करने के लिए कौन सा उपाय करना है। उसके बाद जो पांचवा उपाय सबसे आसान और धन प्राप्ति का सबसे आसान उपाय हम समझाएंगे आपको। उसके बाद लास्ट यानी छठा जो उपाय होगा वो है अकाल मृत्यु को टालने वाला उपाय, किस प्रकार से आपको मासिक शिवरात्रि के दिन करना है। तो चलिए सबसे पहला उपाय हम लोग समझ लेते हैं किस प्रकार से आपको करना है रोग मुक्ति का। देखिए सबसे आसान उपाय, यह उपाय आपको कब करना है? शिवरात्रि के दिन ही करना है, ठीक है ना। तो शिवलिंग पे जब जाते हैं आप तो वहां पे अशोक सुंदरी वाली स्थान आपने देखा होगा, मेरे स्क्रीन पे भी आप देख रहे हैं अशोक सुंदरी वाली स्थान। वहां पे आपको एक बेलपत्र चढ़ा देना है कुंदकेश्वर महादेव का नाम स्मरण करते हुए, और उसके ऊपर आपको थोड़ा सा जल चढ़ाते रहना है श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए, और वह जल प्राप्त कर लेना है और उस जल का आचमन करना शुरू कर दीजिए। यह उपाय आप छोटे से छोटे और बड़े से बड़े रोग के लिए कर सकते हैं। उसके बाद हम दूसरा उपाय की ओर बढ़ते हैं। दूसरा उपाय है मनोकामना पूर्ति के लिए। देखिए अगर आपकी मनोकामना बहुत दिनों से पूर्ति नहीं हो रही है, पूर्ण नहीं हो रही है, तो आपको एक छोटा सा उपाय करना है। शिवरात्रि के दिन एक दाना अक्षत लेना है, साबुत अक्षत लेना है और साथ साथ में एक बेलपत्र लेना है आपको, और ये दोनों आपको शिवलिंग यानी महादेव के ऊपर चढ़ा देना है। चढ़ाते हुए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप कीजिएगा और एक लोटा साफ जल उसके ऊपर समर्पित कर दीजिए। महादेव की दया से कुछ दिन के अंदर ही आपकी जो भी मनोकामना है वो आपको पूर्ण होते हुए दिखेगी। उसके बाद अगले उपाय की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अगला उपाय शीघ्र विवाह हेतु। अगर आपको लग रहा है कि विवाह में देरी हो रही है, कुछ भी इस तरह की परेशानी है, आपको बस छोटा सा उपाय करना है। बीच वाली जो तीन उंगली होती है उससे आपको त्रिकुंड बनाना है। त्रिकुंड कहाँ पे बनाना है ध्यान से समझ। देखिए शिवलिंग जो होती है, जिससे कि मैं आपको अपने स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, ठीक है ना, तो शिवलिंग पे यानी कि तीन उंगली में आपको क्या करना है, चंदन, लाल चंदन लगाते हुए कार्तिक जी के स्थान से लेके अशोक सुंदरी वाले स्थान से लेते हुए गणेश जी के स्थान तक आपको तीनों उंगली आराम से लगा देना। महादेव की दया से आपका जो भी विवाह में देरी हो रही है वो धीरे धीरे खत्म हो जाएगी और विवाह जल्दी हो जाएगा। उसके बाद जो अगला है अटका हुआ कार्य। कोई भी अगर कार्य आपका है जो अटका हुआ है, बहुत दिनों से हो ही नहीं पा रहा है, या तो वो शादी का है या पैसा का है, कोई भी अटका कार्य है, तो उसके लिए आपको छोटा सा उपाय करना है। हाथ में आपको थोड़ा सा मूंग रखना है, ठीक है। मूंग को चढ़ाइएगा नहीं, पहले समझ लीजिए किस प्रकार से करना है। हाथ में मूंग रखना है, शिवलिंग यानी महादेव जी को शिवलिंग पे थोड़ा सा स्पर्श कराते हुए वहां पे थोड़ा सा मूंग आपको अपने हाथ से गिरा देना है। उसके बाद मूंग को लेके जाइए नंदी भगवान के पैर के पास, वहां पे थोड़ा सा चढ़ा दीजिए। उसके बाद जो मूंग आपके हाथ में थोड़ा सा बचा के रखना है उसको ले जाके आपको क्या करना है, बेलपत्री वृक्ष के जड़ में उस मूंग को समर्पित करना और महादेव से अपनी प्रार्थना करनी। आप देखेंगे कि थोड़े ही समय के बाद आपका जो भी अटका हुआ कार्य है वो धीरे धीरे सही होने शुरू हो जाएंगे। उसके बाद जो पांचवा उपाय है हमारा इस वीडियो का आज का, वो है धन प्राप्ति का सबसे आसान उपाय। देखिए, धन प्राप्ति के लिए सबसे जो आसान उपाय होता है माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए और बाबा भोले को प्रसन्न करने के लिए आपको क्या करना है, एक कलश में कमल गट्टा डालना है, ठीक है। अगर कमल गट्टा अगर हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, वो तो बहुत ही अच्छी बात है।
फूल हो जाए तो अगर आप।
तो कोशिश कीजिएगा कि कमल का फूल या नहीं मिलता है तो गुलाब, कमल का गट्टा, कमल गट्टा आप जल में डालिए, उसके बाद उसे शिवलिंग पे चढ़ाना शुरू कर दीजिए। महादेव की दया से जो भी दिक्कत है धन के लिए वो देखेंगे आप धीरे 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 वो शीघ्र ही आपकी शुरू हो जाएगी, यानी धन आना शुरू हो जाएगा। यह उपाय आप प्रदोष के दिन भी कर सकते हैं और सोमवार के दिन भी कर सकते हैं। लास्ट और आखिरी उपाय इस वीडियो का कि अगर अकाल मृत्यु को टालने वाला उपाय आपको किस प्रकार से करना है। देखिए, मासिक शिवरात्रि हर महीने आती है, उस दिन आपको कुछ नहीं, अपने घर में एक पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करना है और उसकी अच्छे से पूजा अर्चना करनी है और शाम में उस शिवलिंग को आपको विसर्जित कर देना है। बस इतना सा छोटा सा उपाय है। आशा करता हूं कि वीडियो आप लोगों को उपयोगी लगी हो तो कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा।